आप जो सीमेंट के खंबे देख रहे हैं सब पर ड्रेगन फूर्ट लगे हुए हैं और हम चप्तिफगाण के कोंडगाओं से बोल रहे हैं कोंडगाओं के लिए एक अच्छी कबर है कि यहां पर ड्रेगन फूर्ट की खेती बड़ी सफलता पुरूख हो रही है आज मैं आप देखन फूर्ट कोंडगाओं में अच्छे से उगना और उगने के बाद अच्छी फूर्टिंग आना अन्य कई पौधों में भी फल लग रहे हैं चाहे तो पास से जाके देख सकते हैं उसे एकदम पास से जाके तो आप पाएंगे कि यहां पर डेगन फूर्ट काफी अच साइज भी बड़ा अच्छा है लेकर फूर्ट के बारे में बताना चाहूंगा कि कोरोना के समय यह सामने आई कि रोगों से लड़ने की छमता यह बढ़ाती है और इसे बहुत सी फॉस्टिक फल माना जाता है और यह कैसा फले जिसके देश में ही नहीं विदेशों में भी कि बड़ी अच्छी डिमांड है और भारत में भी जाएंगे तो दोसों से चार सुरुपे किलों तक बिखता है तो भारत में भी इसी अच्छी डिमांड है यह हमारे जो मादंत्यूसरी हर्बल का जो लोगप्री माडल है आश्टेलियन टीक के पेड़ों पे जो काली मित च सबाश लगाया तो पचिसों पचीश साल तक पैल लिजनुक्ली खरीट ना बीज नहीं खरीदे ना चलाना रस हुआ कांटियद हर कचान करने जानवर कांशन को सबसे अपने आप सब्सक्राइब कर लेता है इसलिए कोई भी से सब्सक्राइब करने लगता है तो अब किसानों को ऐसी फफलों की तरह भी रूप करना पड़ेगा जिसमें ज्यादा करते हैं सब्सक्राइब कर लेबर करें कम से कम जहमत कम से कम खर्चे में अधिक सधिक लाव इसकी एक एकड़ की खेती पे यह फमच देजिए पांच से साथ लाक रूपया प्रतियक अधिक हम कमा सकते हैं